हाई फ्रांट्स वर्कम बैक टो मैं चैनल गाइस आज इस विए महामन आने वाले हैं डिजाइनर क्यूट बेबी फ्रॉग फर थी टो फोर येर बेबी गल जिसके लिए यहाँ पर हमने प्लेइन फैब्रिक लिया है जो है वन एन हाफ मीटर सो गाइस लेट्स के स्टार्टेर सबसे पहले हम बैक का पार्ट करेंगे तो फब्रिक को हमने इस तरह से टू-फोर में लिया हुआ है और यह टू-फोर में लिया है अप्रॉक्स 12 इंचेस इतना अब यहां से हम मार्किंग स्टार्ट करेंगे तो शोर्डर का पार्ट मिलूंगी 6 इंचेस का आम होल में लूँगी 6 इंचेस दोनों पॉइंट को जोइन करती हुआ हमें लाइन टो कर लेना है अब यहां पर आएगा हमारा चैस का पार्ट वो में ले रही हूँ 8 इंचेस यहां पर आपको जो भी मेजर्मेंट आदा है उसे डिवाइड पै फोर करके उसमें वन ही यहां पर टोटन लेंद में लिए है 25 इंचेस अब यहां पर हमें हलका सा राउंड शेप डो कर लेना है अब यहां पर हम राउंड शेप देते हुए आम होल्ड रो करेंगे नेक की ब्राउंड नेस में ले रही हैं यहां पर 3 इंचेस और लेंद में लोगी यहां पर 2 इंचेस यह हमारा बैक का नेक तो राउंड शेप देते हुए हमें नेक जो कर लेना है ये देखिए हमारे बैक पार्ट की मार्गिंग अप्रेट हो चुकी है हमें इसे कट कर लेना है ये देखिए हमने कट कर लिया है कि इस तरह से हमारे पास back का part कट कर लिया है हमने अब फ्रेंट का पार्ट करने के लिए हमने इस तरह का rectangle पीस लिया हुआ है और यहां पे हमें सबसे पहले center पे एक mark कर लियना है तो ब्रॉणेस मैंने लिया है 13 चीज तो यहां पे 15 पे मैं एग माग करूंगी और यह Lans भी मैंने लिये है 25 इंचिस अब यह है से हमें 5 इंचिस इस तरफ और 5 इंचिस इस तरफ माग कर लेना है इस पाइंट को हमें संटर वाले पाइंच से मिलाते हुए एक पिर्ट लेना है और यहां पर हमें इसे pin से secure कर लेना है और इस point को हमें इस point से मिलाते हुए एक opposite splits लेनी है तो इस तरह से हमारे पास inverter box split बन जाएगी हमारी बैक साइट में हमारी आएगी box split और इस तरफ हमें inverted box split मिलेगी तो यहां पर भी हमें pin से secure कर लेना है अब उपर से हमें 10 इंचिस पर एक mark कर लेना है और यहां से यहां तक हमें सिलाई लगाके इस pits को lock कर लेना है तो देखे में दोनों तरफ से सिलाई लगा दी है यहां तक अब यह हमारा right part है उसके उपर back का part हमें उल्टा रखना है जो हमने cut किया था उसे हम इसके उपर उल्टा रखेंगे और हमें यहां पर इसे cut कर लेना है neck part हम बाद में cut करेंगे तो arm hole और यह पुरा जो shape है उसे हमें cut कर लेना है यह देखिया हमने cut कर लिया है अब मैं इससे हटा दूँगी अब हमें neck part cut करना है तो fabric को हमें इस तरह से twofold में लेना है twofold करने के बाद हमें इस तरह से अच्छे से दोनों को मिलाना है अब हम marking करेंगे तो neck की brownness 3 inches और length में लोगे यहाँ पर 3.5 inches और यहाँ पर हम दोनों point को join करते हुए round shape डो कर लेंगे तो यह हो जाएगा हमारा front का neck इससे हमें cut कर लेना है यह देखिया हमने front का neck भी cut कर लिया है अब यहाँ पर हमने slide लगाई थी यहाँ पर हम इस तरह का इस तरह के strip रखें गे और अंदर की तरह fold करते हुए मैं वेश सिलाइर लगादेना है तो दोनों तरफ से fold करना है और यहां पर हमें सिलाई लगानी है और यहां पर भी हमें अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है तो स्ट्रिप को यहां पर हम फिक्स कर देंगे फोल्ड करते हुए यह देखिए हमने strip को यहाँ पर fix कर लिया है और यहाँ पर मैंने 2-3 lines सिलाई लगा दी है पटन करने के लिए अब हम neck part तयार करेंगे तो यह हमारा right part है उसके उपर हमें strip को उल्टा रखना है और यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है देखिए हमने सिलाई लगा दी है अब हमें हलके हलके नौचिस लगाने है नौचिस लगाते वक ध्यान रखिए कि आपकी सिलाई ना कटे नौचिस लगाने के बाद हमें इसे back side पे इस तरह से turn करना है और हमें इसे back side पे double fold करते हुए सिलाई करना है जब आप double fold करते हैं back side पे तो बाहर की तरफ थोड़ा सा fabric हम रखेंगे जिसकी मदद से हमारी piping बन जाएगी इसी तरह से हमें back connect भी तयार कर लेना है देखे हमने इस तरह की piping बना दी है और back side में हमें piping नहीं बनाई है इसी तरह से हमने back connect भी तयार कर लिया है तो यह हमारा right part है उसके उपर back का part हमें उल्टा रखना है दोनों shoulders को join करते हुए हमें सिलाई लगानी है यह देखे हमारा shoulder fitting हो चुकी है अब इसी तरह की piping हमें arm hole में भी बनानी है तो bias strip cut कर लेना है उससे हमें इसके उपर उल्टा रखना है इस तरह भी हमें strip कूल्टा रखना है और दोनों को मिलाते जाना है और हमें सिलाई लगानी है सिलाई लगानी के बाद हमें नौचिस लगाने है और नौचिस लगाके इसे back side पे turn करके double fold करना है और इस तरह की हम piping बना लेंगे तो यह देखिए हमने back side पे turn कर लिया है इस तरह की हमने piping बना दी है अब हमें इसे wrong side पे turn करना है fitting के लिए back side पे हमें turn कर लेना है और यहाँ पे हमें दोनों पार्ट को अच्छे से मिलाने के बाद यहाँ पे one inch के gap पे sillarय लगानी है इस तरह भी हमें one inch के gap पे sillarय लगा किसकी fitting कर लेना है उसके बाद हमें इसकी border को fold करना है तो fitting करने के बाद हम इसे wrong side पे double fold कर लेंगे और सिलय लगाएंगे तो इस तरह से हमारे border fold भी हो जाएगी देखे हमने इस तरह से डवल फोल कर लिया है और हमने फिटिंग भी कर दी है अब यहाँ पे हम बू लगाएंगे तो वाइट फैब्रिक से हमने इस तरह के बू बनाई हुए है जिसे हम यहाँ पे रखेंगे तो इस तरह के तीन वो हमने बनाए है जिसे हमें यहाँ पे रखना है और थैर और निडल से हम यहाँ पे इसे फिक्स करेंगे तो इसके उपर आप चाहे तो इस तरह के बटन्स लगा सकते हैं तो इसे भी हमें थैर और निडल से यहाँ पे फिक्स कर लेना है तो यहाँ पर हमेंसे fix कर लेना है तो इसी के साथ ही हमारा designer cute सा baby frog बिल्कुल तयार हो चुका है So guys तयार है हमारा designer cute सा baby frog अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो please वीडियो को like करें, share करें और guys अभी तक आपने हमारे चर्म को subscribe नहीं किया है तो please इसे subscribe करें और उस bell icon पर पर क्लिक करें ताकि हमारे आने वाले सब भी वीडियो की notifications मिलती रहें Thanks for watching, bye bye झाल झाल न कमेस तोबगकोısı दाचा को सब किणी पर पर में हमारे ंने दाचा जो जबहाँ करें कि वीडियो लगी तो Пउ üzण तो I